आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न हमें दिया हुआ है कि एक पिंड को हम पृथ्वी के केंद्र से चंद्रमा तक ले जाते हैं तो उसके भार तथा द्रव्यमान में क्या परिवर्तन होगा, इन पूरी स्थितियों पर वो हमें पूछा जा रहा है प्रश्न में। तो देखिए, इसके लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, पृथ्वी के लिए उसकी संरचना हमने यहाँ पर ले रखी है, ठीक है, और पृथ्वी के लिए उसके केंद्र को हमने यहाँ पर माना है। अब देखिए, हमें कुछ कुछ स्थितियाँ देखनी होंगी जहाँ पृथ्वी के लिए उसकी त्रिज्या को हमने आर ई से प्रस्तुत कर रखा हुआ है, यहाँ पर कैपिटल आर ई से प्रस्तुत कर रखा है, और उसके द्रव्यमान को हम कैपिटल एम ई से प्रस्तुत करते हैं। ये हमारे पास पृथ्वी है, ठीक है। पृथ्वी की सतह पृथ्वी से गहराई नीचे की ओर, और यदि हम ऊंचाई देखें तो कैपिटल एस से उसे प्रस्तुत करेंगे। देखिए किस प्रकार इसे प्रस्तुत किया जाएगा। देखिए यहाँ पर चंद्रमा है, हम ये मान के चलते हैं कि चंद्रमा की स्थिति पृथ्वी से कुछ दूरी पर है। ये हमने कुछ इस तरह ले लिया, ठीक है, ये चंद्रमा की स्थिति है। तो पृथ्वी और चंद्रमा की दूरी, मतलब यदि पृथ्वी सतह से देखें तो चंद्रमा उसके लिए ऊंचाई पर स्थित होगा सतह से, और हम नीचे से देखते हैं तो हमें सबसे पहले देखना होगा कि पृथ्वी की केंद्र से सतह तक आने और सतह से वापस हमें सतह से दूर जाने तक में गुरुत्व का प्रभाव किस तरह परिवर्तित होता है। अब यहाँ पर हम ये मान के चलते हैं कि पृथ्वी की सतह जहाँ देखिए पृथ्वी की सतह पर निरपेक्ष तौर पर यह देखा जाता है कि जी का मान जो होता है, गुरुत्वीय त्वरण का मान पृथ्वी की सतह पर अधिकतम होता है। अब देखिए पृथ्वी की सतह से यदि हमने नीचे की ओर या ऊंचाई पर हम जाते हैं, देखिए दोनों स्थितियां हमें देखनी होंगी। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि पृथ्वी की सतह है, पृथ्वी की सतह से आप नीचे जाते हैं, पृथ्वी के केंद्र की ओर जाते हैं, तो उसको हमने देखिए किसके लिए, पृथ्वी के लिए उसकी आर ई मतलब उसकी त्रिज्या के रूप में प्रस्तुत किया है। और जैसे हम नीचे आते जाते हैं तो वो स्थितियां हम स्मॉल एच से प्रदर्शित करते हैं, ठीक है, सतह से नीचे की ओर यदि हम इसे देखते हैं तो। और इसी तरह यदि हम ऊंचाई की ओर जा रहे हैं तो हम यहाँ पर इसे कैपिटल एच से प्रदर्शित करेंगे। तो देखिएगा किस प्रकार से गुरुत्वीय त्वरण का मान प्रभावित होता है। गुरुत्वीय त्वरण का मान यदि प्रभावित हुआ तो ये सीधे सीधे भार से संबंधित होता है कि पृथ्वी द्वारा किसी वस्तु पर लगाए गए बल को हम भार के रूप में व्यक्त करते हैं, जिसे डब्ल्यू से व्यक्त किया जाता है, जिसका मान क्या होता है, उस वस्तु के लिए उसके द्रव्यमान एम और गुरुत्वीय त्वरण के गुणनफल के बराबर। इस प्रकार भार जो है सीधे सीधे किससे प्रभावित हो रहा है, वो पृथ्वी पर गुरुत्वीय त्वरण के मान से प्रभावित होता है, ठीक है। अब हम सबसे पहले देखें तो हम नीचे जाने की या पृथ्वी के सतह से केंद्र तक जाने की स्थिति पहले देख लेते हैं, उसके अनुसार हम देखेंगे कि गुरुत्वीय त्वरण के मान में किस प्रकार का परिवर्तन होता है। देखिए यदि हम एक तल से नीचे की ओर जा रहे हैं पृथ्वी के, तो यहाँ पर हम मान के चलते हैं कि देखिए ये पृथ्वी का स्थान है, पृथ्वी के स्थान के लिए उसके सतह को हमने सतह की स्थिति को ऊपर लेके रखा है और बिल्कुल इसी तरह केंद्र की स्थिति को नीचे यहाँ पर केंद्र के रूप में लेके रखा है, ठीक है। अब हम देख रहे हैं कि सतह से केंद्र तक की दूरी कितनी, पृथ्वी की त्रिज्या के बराबर आर के रूप में हमने लिया। अब देखिए कोई एक ऐसी गहराई होगी जहां पर हमें मान देखना होगा कि गुरुत्वीय त्वरण का मान कहां पर क्या होता है। तो हमने पृथ्वी की सतह से उसे एच गहराई तक ले लिया।
इसका मतलब है कि h का मान जो है सतह पर क्या है, शून्य। H का मान जो है सतह पर शून्य है और h का मान जो है जिस बिंदु पर वहाँ पर है वहाँ पर उसका मान h के बराबर है। अब यहाँ पर h की स्थिति पर हमें क्या चाहिए, गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होगा। तो गुरुत्वीय त्वरण का मान अब क्या रहने वाला है, केंद्र से हम, यदि हम निरपेक्ष रूप से उसकी दूरी को देखें कि केंद्र से यदि गुरुत्वीय त्वरण का मान यहाँ पर होता है तो वो किस प्रकार का होता है। तो देखिए केंद्र से ऊपर की ओर उस h बिंदु तक यहाँ पर दूरी कितनी है, देखिए ऊंचाई के रूप में ऊपर हम बात करते हैं तो आर ई ऋण एच के रूप में, तो आर ई ऋण एच दूरी पर इसका मान मतलब गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होगा और वो किस कर, किस प्रकार परिवर्तित होगा, ये दिया जाता है समीकरण से। तो गहराई के साथ देखिए, गहराई के साथ गुरुत्वीय त्वरण के मान में परिवर्तन किस प्रकार से मिलता है ये हमें देखना होगा। तो इसके लिए सूत्र क्या होता है, चलिए हमने यहाँ पर गुरुत्वीय त्वरण को क्या माना हुआ है, जी डैश से प्रस्तुत किया हुआ है। तो जी डैश का मान यहाँ पर क्या होगा वो देखिएगा। जी डैश का मान यहाँ पर होता है जी, यहाँ पर हमने जो ऊंचाई ली है एच अनुपात आर ई के रूप में, ठीक है, कुछ ये इस प्रकार से व्यक्त होता है। ये समीकरण हमें मिला, इसके आधार पर हम देखेंगे कि जी डैश का मान गहराई के साथ कितना होता है या उसके मान में कितना परिवर्तन होता है। तो देखिए ये संख्या है एक हमारे पास और एक में कोई संख्या हमारे पास h अनुपात आर ई के रूप में है। यदि इसका मान एक से अधिक होता है तो ये मान ऋणात्मक। अंतिम रूप से हम जी डैश के मान को क्या बोल पाएँगे, जी डैश का मान जो होता है गुरुत्वीय त्वरण के मान से, मतलब सतह पर जो गुरुत्वीय त्वरण का मान है जी के मान से कम होता है। इसका मतलब है कि आप जैसे जैसे गहराई पर जाते जाते हैं, मतलब नीचे की ओर जाते जाते हैं, गुरुत्वीय त्वरण का मान कम होते जाता है। गुरुत्वीय त्वरण का मान यदि हम अब पृथ्वी के केंद्र पर माने, केंद्र पर मानते हैं तो गुरुत्वीय त्वरण का मान जी यदि हमने केंद्र के रूप में लिया हुआ है तो उसका मान क्या होगा, उसका मान होगा शून्य। इसका मतलब है कि सतह से आप नीचे जाते जाते हैं तो गुरुत्वीय त्वरण का मान कम होता है, ठीक है, और गुरुत्वीय त्वरण का मान केंद्र की ओर शून्य होता है। अब यही स्थिति जैसा प्रश्न में पूछा गया है कि आप यदि कोई पिंड को पृथ्वी के केंद्र से चंद्रमा तक ले जाते हैं तो हम बात कर रहे हैं यहाँ पर उस वस्तु के लिए, तो वस्तु के लिए हमें देखना है कि केंद्र पर होगा यदि वस्तु केंद्र पर, तो उसके भार की यदि बात हो रही है, ठीक है, केवल भार प्रभावित होता है, एम यहाँ पर द्रव्यमान बताता है। द्रव्यमान को हम क्या बोलते हैं, जड़त्वीय द्रव्यमान के रूप में प्रस्तुत करते हैं, जिसका मान केवल पदार्थ में उसकी मात्रा पर निर्भर करता है, ना कि किसी स्थान विशेष पर। अब यहाँ पर बात आती है, यदि हम उस वस्तु को यहाँ पर देखिए लिखे लिख रहे हैं हम कि वस्तु को यदि पृथ्वी के केंद्र से, केंद्र से कहाँ तक, यहाँ सतह तक ले आए, सतह पर ले आने पर, ले आने पर, देखिए जो गुरुत्वीय त्वरण के मान में यहाँ पर क्या होता है, बढ़ोतरी होती है। हम देखिए बात कर रहे हैं यहाँ पर कि केंद्र से आप ऊपर क्यों ले जा रहे हैं उसे, तो यहाँ पर प्रारंभिक रूप से हम बोलेंगे कि प्रारंभिक रूप से जी के मान में वृद्धि होगी, जी के मान में वृद्धि, जी के मान में वृद्धि होने से हम क्या, देखिए भार सीधे सीधे गुरुत्वीय त्वरण के मान से प्रभावित होती है, मतलब समानुपाती होती है। तो जी के मान में वृद्धि होने से भार में क्रमशः, भार में क्रमशः वृद्धि होगी, क्रमशः वृद्धि होगी। इसके बाद हम क्या बात करने वाले हैं, इसके बाद हम देखते हैं कि पृथ्वी की सतह पर वह वस्तु आ गई है जहाँ पे उसका मान अधिकतम है, उसका भार यहाँ पर अधिकतम होगा। अब जैसे जैसे वह पृथ्वी की सतह से ऊपर एच ऊंचाई पर जाना चाहती है, मतलब जैसे ही ऊंचाइयां बढ़ती जाती हैं, तो हम यहाँ पर कौन सा सूत्र उपयोग करने वाले हैं कि पृथ्वी की ऊंचाई के साथ गुरुत्व त्वरण के मान में परिवर्तन देखें तो किसी निश्चित ऊंचाई एच पर उसे जी डैश से हम प्रस्तुत करेंगे, जिसका मान क्या होता है, इसका मान होता है जी, यहाँ पर आर, आर का होगा वर्ग और नीचे हम लिखते हैं आर धन कैपिटल एच वर्ग के रूप में, ठीक है। ये इन मानों पर निर्भर करता है गुरुत्वीय त्वरण का मान। इसका, इसका मतलब ये है कि देखिए आर ऊपर वर्ग है और नीचे आर धन एच। देखिए यदि संख्या नीचे की ओर अधिक होती है तो यदि हम उस भिन्न को हल करते हैं तो उसका मान क्या होगा, उसका मान होगा एक से कम। एक से कम होगा तो हम यहाँ पर फिर से देख पा रहे हैं कि जी डबल डैश का जो मान होगा किसी निश्चित ऊंचाई पृथ्वी तल से एच ऊंचाई पर, कैपिटल एच ऊंचाई पर उसका मान गुरुत्वीय त्वरण का मान कम होगा उसके सतह पर गुरुत्वीय त्वरण के मान से। ये सीधे सीधे प्रभावित करता है भार को। इस प्रकार हम बोल बोल सकते हैं कि जैसे जैसे हम ऊंचाई पर जाते हैं तो उस अनुसार पृथ्वी सतह से ऊंचाई पर, ऊंचाई पर हम देख रहे हैं कि देखिए गुरुत्वीय त्वरण के मान में कमी आ रही है, गुरुत्वीय त्वरण के मान में कमी आ रही है, ऊंचाई पर भार भी क्रमशः घटता है, भार भी क्रमशः घटेगा, क्रमशः घटेगा, ठीक है। और देखिए अब जब वो पृथ्वी पर से ऊपर जाते हुए चंद्रमा तक यदि पहुंचती है तो चंद्रमा में हम देखते हैं कि गुरुत्वीय त्वरण का मान अंतिम रूप से तीसरे बिंदु की हम बात करेंगे कि चंद्रमा पर जो गुरुत्वीय त्वरण होता है इसे हम यदि जी डैश से प्रस्तुत करें तो उसका मान पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण से, यदि चंद्रमा की सतह पर हम बात करें तो पृथ्वी के गुरुत्वीय त्वरण से उसका मान एक बटे छह गुना यहाँ पर होता है, ठीक है। अब यहाँ पर जो वस्तु का भार यहाँ पर हम देखें, वस्तु का भार कहाँ पर, चंद्रमा सतह पर, चंद्रमा सतह पर कितना होगा, देखिए वो पृथ्वी पर जो मान है, पृथ्वी पर मान W है, तो W से उसका मान क्या रहने वाले हैं, यहाँ पर हम पृथ्वी पर ये मान को बता रहे हैं। अब वास्तविक रूप से जो उससे भार प्रतीत होना वाला है चंद्रमा की सतह पर, उसका मान होगा पृथ्वी के भार से लगभग छह गुना, मतलब एक बट्टे छह गुना कम, ठीक है। तो इसे W डैश के रूप में हम प्रस्तुत करते हैं। ये मान हमें बता रहा है कि चंद्रमा की सतह पर उस वस्तु का भार कितना होगा। अब हम, हमने बात करी थी भार के बारे में, तो देख लिया कि भार के बारे में जैसे ही आप पृथ्वी के केंद्र से ऊपर की ओर सतह तक जाते हैं क्रमशः भार में वृद्धि होती है। उसी तरह आप सतह से जब ऊपर की ओर जाते जाते हैं क्रमशः भार के मान में कमी और चंद्रमा की सतह पर अंतिम रूप से आने पर भार का मान जो होता है पृथ्वी की सतह पर भार के मान का एक बटे छह गुना होता है। जहां द्रव्यमान की यदि बात की जाती है तो द्रव्यमान में परिवर्तन शून्य हो गया या यहाँ द्रव्यमान में परिवर्तन नहीं होगा। इसका मतलब है कि द्रव्यमान वहां पर नियत रहने वाला है, परंतु भार में यहाँ पर परिवर्तन हो रहा है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।